भाई बहन के प्यार का पवित्र पर्व रक्षा बंधन सावन पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। इस साल पंचांग के अनुसार रक्षा बंधन का पर्व 19 अगस्त को पड़ेगा और इस दिन की खास बात यह है कि सावन का अंतिम सोमवार भी इसी दिन है। यह सन्योग रक्षा बंधन के महत्व को और बढ़ा देता है क्योंकि सावन का सोमवार और भाई बहन के रिष्टे का यह पर्व दोनों ही प्रेम, समर्पन और आस्था का प्रतीक माने जाते हैं। लेकिन इस बार रक्षा बंधन पर एक विशेश खगोलिय स्थिती भी बनी है, जिसे ध्यान में रखना बेहत जरूरी है। काशी के प्रसित जोतिशाचार्य, पंडित संजय उपाध्याय के अनुसार, इस साल रक्षा बंधन के दिन भद्रा का साया दोपहर एक बचकर 24 मिनिट तक रहेगा। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार, भद्रा काल में कोई भी शुप कार्य करना वर्जित माना गया है। इसलिए राखी बांधने के लिए इस काल के समाप्त होने का इंतजार करना आवशक है। भद्रा के समाप्त होने के बाद, दो शुप मुहर्थ इस राक्षा बंधन को और भी खास बना रहे हैं। पहला शुप मुहर्थ दोपहर एक बचकर 26 मिनिट से शाम के तीन बचकर 32 मिनिट तक है। इस समय में भाईयों की कलाई पर रक्षा सूत्र बांधने से रिष्टे में और मिठास बढ़ती है। और साथ ही भाई के जीवन में सुकसम्रिधी की प्राप्ती होती है। इसके अलावा दूसरा शुप मुहर्थ शाम को प्रदोश काल के दौरान रहेगा। शाम 5 बच कर 32 मिनट से लेकर 6 बच कर 55 मिनट तक का समय भी रक्षा सूत्र बांधने के लिए अत्यंत लाबकारी माना गया है। इस समय में राखी बांधने से भाईयों को दीरगायू का आशीरवाद मिलता है और उनके भाग्य का उदे होता है। इस रक्षा बंधन भद्राकाल के समाप्त होने के बाद सही मुहूर्त में रक्षा सूत्र बांध कर भाईयों को सुख, सम्रिध्धी और आरोगिता का आशीरवाद दिया जा सकता है। इस विशेश दिन पर भाईयों की रक्षा का संकल्प लेकर बहने उन्हें दीरगायू और सुखमय जीवन की शुपकामनाये देती हैं। इस रक्षा बंधन रिष्टों की इस अनमोल डोर को और भी मजबूत करें। सही समय का ध्यान रखते हुए, भाईयों की कलाई पर रक्षा सूत्र बांधे और उनके जीवन को खुशियों से भर दे। लोकल 18 के लिए वारानसी से अभिशेक जैसवाल की रिपोर्ट।